हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम home workout के बारे में बात करेंगे। तो हम सर्च करेंगे प्ले स्टोर में home workout और हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वह है home workout नो इक्विपमेंट। तो दोस्तों मैंने इसे ऑलरेडी डाउन डाउनलोड कर लिया है। अगर आपने नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर में जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा और बहुत ही फ़ायदेमंद ये ऐप है। आप इसके थ्रू बिना किसी इक्विपमेंट के, बिना किसी डंबल उठाए, बिना किसी जिम जाए या फिर बिना किसी आप सप्लीमेंट के अपनी बॉडी बहुत ही अच्छी बना सकते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में मैं पूरी चीज़ें बताऊंगा, हर एक स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से आप इस पर काम करके अपनी बॉडी, मसल्स और अपना जो डाइट है वो मैनेज कर सकते हैं और बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने डाउनलोड किया हुआ है तो मैं इसे ओपन करूंगा, home workout. तो ये मेरा ऐप है जो डाउनलोडेड है ऑलरेडी। आपने डाउनलोड नहीं किया है तो उसे डाउनलोड कर लें और ओपन करें। ओपन करेंगे तो आपके पास इस तरह की एक विंडो ओपन होगी। उसमें आपको दिया होगा ऊपर, जो कि सबसे ऊपर दिया हुआ है वर्कआउट, गोल और मिनट्स। ये सारी चीज़ें यहाँ पे कुछ दी हुई हैं, तो आप इनको भी देख सकते हैं क्या है। मैं इन सारी चीज़ों के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में आपको बताने वाला हूँ, तो आप पूरी वीडियो के साथ बने रहिए। और अगर आप अपनी डाइट, अपनी बॉडी अच्छी बनाना चाहते हैं तो चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो वीक गोल क्या है, तो सेट हम इस पे अपना गोल सेट कर सकते हैं। किस तरह से, किस तरह से हम अपना वीकली जो हमारा प्लान है वह सेट कर सकते हैं। तो इस पे आप home workout पे जाके आप अपनी रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं। और ट्रेनिंग पॉइंट्स, ट्रेनिंग प्लान जो है आपका, जो क्या ट्रेनिंग कर रहे हैं आप, किस तरह से आप ट्रेनिंग प्लान कर रहे हैं, ये भी आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। तो बैक आकर हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कुछ बिगिनर्स के लिए और कुछ ऐसी चीज़ें जो नॉर्मल हम जिम जाने के पहले करते हैं वो चीज़ें दी हुई हैं। तो यहाँ पे पहला पॉइंट है सेवन इंटू फोर चैलेंज। तो यहाँ पे सेवन इंटू फोर चैलेंज में full body seven into four challenge है और दूसरा है lower body seven into four challenge. दूसरा स्टेप में है बिगिनर। जैसा कि हम बिगिनर ही हैं, हमने पहली बार ये ऐप यूज़ किया है। बिगिनर से स्टार्ट स्टार्ट करते हैं तो दूसरा स्टेप है beginner, abs beginner, chest beginner, arms beginner, leg beginner. तो ये सारी चीज़ें हम डीपली डिटेल्स में भी पढ़ेंगे। तो ये हमारी पहली वीडियो है इस ऐप की। यहाँ पे है शोल्डर एंड बैक बिगिनर। फिर है जो हमारा तीसरा पॉइंट है इंटरमीडिएट। जब हम बिगिनर का लेवल क्रॉस कर लेते हैं तो हमारे पास एक ऑप्शन आता है इंटरमीडिएट में जाने के लिए। तो तीसरा जो हमारा स्टेप होगा इंटरमीडिएट में abs intermediate, chest intermediate, arms intermediate और लेग इंटरमीडिएट के बारे में भी हम देखेंगे। और फिर हमारा है लास्ट इसमें शोल्डर एंड बैक इंटरमीडिएट। फिर जो हमारा अगला टॉपिक है एडवांस्ड। जैसा कि हमने इंटरमीडिएट क्रॉस कर लिया है तो फोर्थ पॉइंट होगा हमारा, फोर्थ स्टेप एडवांस।
एप्स एडवांस है हमारा पहला, फिर है चेस्ट एडवांस, फिर है आर्म एडवांस और फिर है लेग एडवांस और लास्ट है शोल्डर एंड बैक एडवांस। इसके अलावा अगर आप और भी कुछ ट्राई करना चाहते हैं तो यहाँ पे डिस्कवर में जाके, गो पे जाके आप और भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए किस तरह से इसको हम यूज़ करेंगे, किस तरह से प्लान करेंगे, कैसे हम अपनी बॉडी को अच्छा बनाएंगे, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम अपना गोल सेट कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीकली गोल। तो यहाँ पे वीकली ट्रेनिंग डेज दिया हुआ है, जिस पे हम यहाँ पे फोर डेज सिलेक्ट है, इसके थ्रू हम इसे चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे संडे, यहाँ पे तीन ऑप्शन होते हैं, संडे, मंडे एंड सैटरडे, उसको सेट कर सकते हैं। तो चलिए हम सेट करके देखते हैं। यहाँ पे नीचे ऑप्शन है सेव करने का। तो सबसे पहले हम सेट करते हैं वीकली ट्रेनिंग डेज। तो यहाँ पे वन टू सेवन डेज़ होते हैं, तो आप जिस तरह से अपना प्लान करना चाहते हैं उस तरह से आप अपने डेज सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ फोर डेज़ और यहाँ पे संडे से स्टार्ट करना है, मंडे से स्टार्ट करना है या फिर सैटरडे से, तो यहाँ पे आप उसे चूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ संडे ही रहने देते हैं। तो अब नीचे ऑप्शंस दिया हुआ है सेव। जैसे ही हम सेव करेंगे तो हमारे पास एक नई विंडो आएगी जिसका यूज़ हम अगले स्टेप के लिए करते हैं। तो यहाँ पे हमने इसे किया सेव। तो जैसे ही हम सेव करेंगे हम अगले विंडो पे, मतलब अगले प्लान पे पहुँच जाते हैं। तो यहाँ देखिए वीकली गोल में हमारा लिखा हुआ है 19, जैसे कि आज 19 मार्च है और हमने फोर डेज़ वाला सेलेक्ट किया हुआ है, फोर वीक वाला। तो चलिए यहाँ से आप एडिट भी कर सकते हैं, जो पेंसिल का निशान बना हुआ है। तो अब हम अंदर जाते हैं। तो इसके अंदर गए, how many pushup can you do at one time. तो यहाँ पे बिगनर का, अभी हम बिगनर हैं तो बिगनर ही चूज़ करेंगे। एडवांस का भी है, इंटरमीडिएट का भी दिया हुआ है। तो बिगनर में थ्री टू फाइव पुशअप्स है जिसको हम सेलेक्ट करने वाले हैं। तो हमने जैसे ही बिगनर को सिलेक्ट किया, three to five pushups at one time, तो यहाँ पे हमारा एक वीक का पूरा प्लान आ गया। One two three four five six seven, मतलब सेवन डेज़ का, फिर नेक्स्ट वीक, फिर नेक्स्ट वीक, फिर नेक्स्ट वीक। तो इस तरह से हम पर डे, पर डे अपना जो पुशअप्स है वह करते जाएंगे इस ऐप के इस्तेमाल से, इस ऐप के थ्रू, इस ऐप का यूज़ करते हुए। तो इस तरह से हम अगर स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो हमारी जो बॉडी है वो बहुत ही इम्प्रूवमेंट हो जाएगी, बिना इक्विपमेंट के यूज़ के, बिना किसी जिम जाए या फिर बिना किसी सप्लीमेंट के। तो यहाँ पे फर्स्ट वीक है, सेकंड वीक है, थर्ड वीक है और फोर्थ वीक है। हमने फोर्थ वीक का चूज़ किया था। तो आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, मतलब आप चाहें तो टू वीक्स का भी कर सकते हैं, थ्री वीक्स का भी कर सकते हैं। तो फोर वीक का करने में ये होता है कि मंथ कवर हो जाता है, एक मंथ। तो चलिए गो में जाते हैं।
अब ये सारी चीज़ें हमने देख ली किस तरह से वर्क करता है। इसके ऊपर जाके भी हम यहाँ इसे चेंज कर सकते हैं। कैसे चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, उसके थ्रू भी चेंज कर सकते हैं, या फिर हम बाहर जाके, विंडो के बाहर जाके भी इसे चेंज कर सकते हैं। मतलब हम चाहें तो बिगिनर कर सकते हैं, उसका जो वीक है वो भी चेंज कर सकते हैं, डेज़ है वो भी चेंज कर सकते हैं, मंडे, संडे या फिर सैटरडे में से किसी भी एक को हम चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम गो पे जाते हैं, जो हमारा पहला वीक है। तो यहाँ पे हम गए गो पे। गो पे जाने के बाद हम जो अगली विंडो आती है उसमें हमारा स्टेप शुरू हो जाते हैं। तो सात मिनट ग्यारह वर्कआउट, सात मिनट में हमें ग्यारह वर्कआउट करने हैं। किस तरह से करने हैं तो चलिए आइए डिटेल में इसे देखते हैं। सबसे पहला जो है हमारा जंपिंग जैक्स, ये ट्वेंटी सेकेंड का है, बीस सेकेंड का होगा जंपिंग जैक्स। इसे हम घटाया बढ़ा भी सकते हैं। फिर है दूसरा इनलाइन पुशअप, फिर है नी पुशअप, फिर है पुशअप्स, स्ट्रेट पुशअप। तो और भी नीचे है जो इन सारी चीज़ों का जो मिनट है वह है सात मिनट ग्यारह वर्कआउट। तो सात मिनट में हम ग्यारह वर्कआउट कैसे करेंगे, तो हम ये जो वर्कआउट हैं इन पर क्लिक करके इसकी डिटेल में भी जा सकते हैं। जैसे जंपिंग जैक्स के बारे में आप यहाँ पे डिटेल, जो डिटेल्स होती है किस तरह से करेंगे, कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। इसके अलावा ऊपर वीडियोस का ऑप्शन दिया हुआ है, उस पर जाके हम वीडियोस भी देख सकते हैं। अगर हमें समझ में नहीं आता है तो बिल्कुल आप वीडियो वाले लोगों पे क्लिक करें, आपको उस पुशअप या उस, जैसे यहाँ पे जंपिंग जैक है, उसके थ्रू आप उस जो हमारा वर्कआउट है उसकी पूरी डिटेल्स ले सकते हैं। तो ऐसे ही आप सारे यहाँ पे जो पुशअप्स हैं या वर्कआउट हैं उन पर जाकर आप उनकी डिटेल्स ले सकते हैं, उनकी वीडियोस देख सकते हैं, ताकि आपको बेहतर से बेहतर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ सारे वर्कआउट को आप क्लिक करेंगे तो ऊपर एक वीडियोस वाला भी है, जैसे इनलाइन पुशअप्स के बारे में हमने अभी देखा, तो इसी तरह नी पुशअप्स के बारे में भी आप देख सकते हैं, वाइड आर्म पुशअप के बारे में भी देख सकते हैं, इनलाइन पुशअप और नी पुशअप्स, ये सारी चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं। तो पुशअप्स की यहाँ है सारी चीज़ें, कैसे कैसे हम यहाँ करेंगे pushups, wide arm pushups, cobra stretch या फिर चेस्ट स्ट्रेच, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब हम स्टार्ट पे जाएंगे और स्टार्ट करेंगे, मतलब अपना जो वर्कआउट है उसको स्टार्ट करेंगे। तो रेडी टू गो, यहाँ पे कुछ सेकंड चल रहे हैं, हम यहाँ वार्म अप कर रहे हैं। तो इसी तरह से हमें करना है, वार्म अप करना है और ये सारी चीज़ें करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट डे। तो फर्स्ट डे में हमारा आ गया जंपिंग जैक्स। तो जंपिंग जैक्स 20 सेकंड का था, तो 20 सेकंड हमें ये जंपिंग जैक्स करना है। जैसे कि आपको यहाँ वीडियोस में ये कार्टून दिख रहा है, आदमी कैसे जंपिंग जैक्स कर रहा है, सेम ऐसा ही हमें करना है। तो जंपिंग जैक्स जैसे ही मिनट ख़त्म होते हैं, सेकंड ख़त्म होते हैं, तो आपको थोड़ा सा रेस्ट के लिए टाइम दिया जाता है। जैसे 10 सेकंड का यहाँ टाइम दिया हुआ है, तो आप इससे चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, पर स्किप ना करना आपकी सेहत के लिए बेहतर होगा। तो नेक्स्ट है हमारा इनलाइन पुशअप। तो इनलाइन पुशअप जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से वह इनलाइन पुशअप कर रहा है। एक टेबल है, टेबल के ऊपर हाथ रखकर आप इनलाइन पुशअप करते हैं, जो कि छः बार कर सकते हैं। तो आप इसे छः बार ट्राई करें, क्योंकि हम अभी बिगनर हैं तो स्टार्टिंग में आप इसे थोड़ा हल्के हल्के करें ताकि आप ज़्यादा थक ना पाएँ। तो उसके बाद हमें 25 सेकेंड का रेस्ट मिलता है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं या फिर इसे बढ़ा सकते हैं। तो हमने स्किप किया। तो नी पुशअप, तो हमारा जो नेक्स्ट है वह है नी पुशअप। तो देख लीजिए कैसे नी पुशअप है, इसके ऊपर वीडियोस है, ऑडियो है, दोनों का हम यूज़ कर सकते हैं। दोनों के यूज़ से हम यह पता लगा सकते हैं कि किस तरह से हम पुशअप्स करें या उसको क्या सही लैंग्वेज में उसे क्या बोलते हैं। तो वीडियो के माध्यम से वीडियो का सपोर्ट मतलब आप लेते रहें ताकि आपको आइडिया बेहतर आए। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप बिल्कुल भी चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप उसमें भी हमें मैसेज कर सकते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो बिल्कुल बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत thank you, thank you so much.